फकत पासे वफादारी है वरना कुछ नहीं मुस्किल बुझा सकता हूँ अंगारे अभी आँखों में पानी है यह सेर जो लिख सकता है उसमें हुनर है, इल्म है, इंसानियत है और स्वेम परकास की खास बत यह है कि उनमें इंसानियत है और इंसानियत के बदोलत वो अंगारे बुझाने की चमता रखता है स्वेम परकास की कहानियों की खासियत यही है कि उन्होंने इंसानियत को अपने कहानियों में उभारा है जो कहानी मैं पढ़ने जा रही हूँ, वो कहानी है नैंसी का धुड़ा और Swamprakas की जो कहानीों का सिलसिला मैंने शुरू किया है उसमें से एक कहानी ये भी है जो आपको काफी परभावित करेगी और मैं कहूंगी कि अन्त तक इस कहानी को आप जरूर सुनें क्योंकि अन्त ही आपको कहानीों की असली जो मरमिकता है वहां तक पहुंचाता है वैसे तो इनकी बहुत सारे कहानी संग्रा है, स्वंप्रकास की, जैसे सूरज कम निकलेगा, मात्रा और भार, आस्मा कैसे कैसे, तो आई हम कहानी पढ़ते हैं, नेंची का थुगा, सूनी, पानिदार, काली आखें, तक तक आस्मान को ताक रही हैं, उनमें कोई उस्मा, कोई जीवन, कोई हकीकत नहीं है, एक त्रासत याजना है, सिर्फ मुक्ते चाहिए, यानि मुक्ते तो, पस बहुत हो चुका, अब मुक्ते तो, मुक्ती कहां है, मुक्ती का रंग सायध हरा है, डंडो की मार में, भूख में, अपमान में, उपेच्छा में, हर अंसुनी फर्यात में, हर हमेशा हरा रंग दिखाई देता है, हरा कच्चा, सुगे की पंकुरी जैसा, उस हर्याली में एक चितकबरा धबबा है, अक्सर, अचल यह मा है, और एक छक सफेद बिंदू है, कुदता भादता, फिर फिर पलटता, कुदता यह उसका बच्पन है खुद का, खेद के बीच मचान पर खड़ी, बाई के तरह, चारो तरफ नजरे दोड़ाती, कान खड़े करती, सारे परिदिस पर नजर रखती, देर हो जाने पर बुलाती, संकट देखकर दोड़ी आती, कानों को, पुठों को, बदन को, प्यार से चाटती, यह मा है, मा के गुलाबी तने हुए धन है, दूद से लबालब भरे हुए, वे दोड़ते हुए आते हैं, और एक टहोके में अमरित की धार छोड़ने लगते हैं, एक नहीं, चार-चार, सब के सब भरे हुए, हर हमेश, कभी एक से पीता है, फिर उसे छोड़कर, तुसरे पर लटु और मा पुठे चाड़ती है, प्यार से, ममदा से, तिरिप्ती से, लेकिन बहुत जल्ली उसे खीच कर परे कर दिया जाता है, वी रोज में टांगे, पटकारती मा के पैर बांदिये जाते हैं, उसे थनों से फुटेक भर की दूरी पर रखा जाता है, तरस्ता हुआ और मा की आखें अटूट का तर्ता से भरी हुई, नम हो जाती है, दुनों की आखों के सामने उसके हिस्से का आहार दुशरे छीन ले जाते हैं, यह न्याय से उसका पहला परीचा था और विवस्ता से भी, लेकिन बच्पन के दुखों की उम्र छोटी होती है, फिर कुदाने पल में लगा लेता है, कभी गर्दन पर हाथ पिरता है, कभी पीट पर धप लगाता है, कभी सामने बैठकर मूँ में पतियां ठुचता है, कभी अपनी भासा में जाने क्या-क्या बादे करता है, उसके स्वर में प्यार है, अताव दोस्त है, दोस्त उसे अपने पीछे दो जाता है अचानक वा सीर आगे जुगह से लपकता है और सीधे नेनिया के तूंगों से टकराता है घीजे से नेनिया खिलखिला हस पड़ता है और उसकी गर्दन से लिपड़ जाता है दोस्त और वे कई हैं उनके नाम नहीं है उन्हें केड़ा के सामोहिक नाम से पुकारा जाता है यह अभी छोटे हैं उसके हम उम्र जब वे कुछ बड़े हो जाएंगे तब उनके नाम रखे जाएंगे वे सब सुबह घुमने जाते हैं खुब सारे साथ साथ जूलूस की तरह पीछे पीछे छोटी छोटी लक्रियां लिये मुह से टर्टिरिक आवाजे निकालते दो तीन ननहे रबारी होते हैं बड़ों की तरह पग रखी पहने पोतिये पहने पहले नेनिया भी साथ जाता था उसकी आवाज, उसकी हसी, उसकी किलकारिया दूर से ही पहचान में आ जाती थी नेनिया जब पुकारता तो वह कान खड़े करके पूछ उठा करके फोरन भागता जरूर कोई मज़ेदार बात होगी पर अब नेनिया नहीं आता वह स्कूल जाने लगा है रबारी लोग से तहलते रहो, कच्छी दूग टूंगते रहो, एक दूसरे के माथे लड़ाते रहो, एक दूसरे की पीट पर चड़ते रहो, ठक जाओ तो बैठ जाओ और आँखें भीज कर जुगाली करते रहो, मस्ती से सिंजारे वे टिरिक टिरिक करके सब को समेट कर खड़ ले जाएंगे जहां किसी दूसरी जगा से मा आएगी अपने गुलाबी तने हुए दूद भरे थनों के साथ नेनिया और अंधेरा और बिबिन आवाजे और एक खूटे के पास की ठंडी चपीन घार बहुत बड़ा था, उसमें धेर सारे जने थे, कुछ नेनिया जैसे और कुछ बहुत बड़े-बड़े एक खूब बड़ी लुगाई थी, जो खूब बड़ा काले रंग का घागरा पहंती थी और उसके हाथ भी खूब बड़े-बड़े थे उसका खूब रौप था, पर वह भी दोस्त थी वह बाजरी के सोगरे खिलाती थी, कभी राबड़ी, कभी वापसी और कभी मौज में आती तो गुड़ पर बहुत जोर से बोलती थी और सब लोगों का रुआप और सब लोगों पर रुआप छाटी थी उसे सब बाई कहते थे, एक खूब बड़ा आदमी था वह सिर्फ सिंजा के बाद दिखाई देता कभी-कभी उसके मुन्जे से खूब सारत हुआ निकलता और भी बहुत जने थे एक दिन घूमने जाते समय एक खेट में, रास्ते में उसे खूब बड़ी-बड़ी खास दिखाई थी लाइन से लगी हुई, टांगू तक उंची वह रुख गया टोले से अलग हो गया और खाने लगा यह मिठी खास थी, खूब रसदार उसने सोचा वह रोज आकर रुख कर यहां पर खास खाएगा लेकिन तभी एक रभारी दोड़ता हुआ आया और उसके पीट पर जम कर तीन-चार छड़ी जमा दे वह हरबड़ा गया और भाग जोटा, काफी आगे जाकर रुखा और सोच में पढ़ गया क्यों मारा उसने, तुम मुझे दूद भी नहीं पीने दोगे और खास भी नहीं खाने दोगे, क्यों वह उस रभारी से नाराज हो गया, उसके जी में आया उसने सोचा जब वह बढ़ा हो जाएगा तो जरूर इस रभारी के टूंगे में सिंग्डे मारेगा समय आने पर सिंग भी आया, लेकिन वह बच्पन का निर्नय भूल गया और भी बहुत सारी बाते थी, एक से एक और दिल्चस्प की वह बात्यार न रहना ही स्वभाविक था मा का दूद उससे एकदम छूडा दिया गया था, और कुछ दिन बाद मा ने दूद देना ही बन कर दिया अब मा की नांद खाली पड़ी रहती थी जब उसके बदन की चिकनाई खत्म हो चुकी थी, बलकि हड़िया निकल ले लगी थी अब न मा उसे दिखकर कोई प्यार जटाती थी और न उसे ही मा की प्रती पहले जैसा उच्छा महसूस होता था न मा में पहले जैसी व्याकुलता थी और न उसमें पहले जैसी ललक थी नेनिया रोज दफ्तर पट्टी लेकर स्कूल चला जाता था और साम को इस उसकाम में लगा दिया जाता था उसके दोस्त भी दुसरे हो गए थे और खेल भी उसके दुसरे नेनिया अब कभी कभी ही उसके पास आता था आता भी तो उससे पहले की तरह बाते या खिलवार नहीं करता चुप चाप इधर उज़र से उसका बदन टटूलता पुठे ठपकारता, पूछ मरोरता, मुझ खुलकर दान देखता और चला जाता उसका नाम भी नेनिया से बदलकर अब नैनसी हो गया था नैनिया के वेवहार में एक महत्वपुर्म परिवर्तर यह भी था कि अब यह उसे धुड़ा काकर पुकारता था और यह बात सचमुच काफी कोशिस और वक्त के बाद ही वह समझ सागा कि धुड़ा काकर उसे ही पुकारा जा रहा है और उसी का नाम धुड़ा है और समय आने के बाद वह यह भी समझ पाया कि उसके टोले के केड़े जिनावर होते हैं और सब केड़े एक जैसे नहीं है कुछ केड़े है और कुछ केड़ी है दोनों के सरीर बैज्ञानिक अंतर को उसने लक्षित किया अब उससे उसके साथियों में से कईयों के दात और सींग निकल आये थे और टोले में कई नए केड़े और आह मिले थे छोटे छोटे जिनकी वो उपिछा करना ही ज्यादा पसंद करता था जिस अनुपात में उसके भूख बढ़ती जा रही थी उसी अनुपात में दूब घास हरियाली कम होती जा रही थी हरियाली सिर्फ खेतों में थी और खेतों में मुह मारने की मना ही थी पारी पीने के वेरे में जाते हरियाली के एन बीच पर हरियाली में कोई मुह नहीं मारता भूख की कसर घर पर सुखे भूसे चारे से किसी हद तक पुरी होती पर सब उसे सुखे पिले निर्जीव पदारत को मुँ में भड़ना लार से गीला करना, चबा कर नरम करना और सटकना भी वह काफी मेनत और कष्ट से ही सिख पाया उसे मन पसंद खुराक नहीं मिलती थी, लेकिन उसके रग पुठों में चरती जवाने की ताकत थी और यह चलता तो दबंग की तरह सीर उठाए, आँखों में विश्वास और चाल में मस्ती थी नदी की उठती हुई लहरों की तरह मगरूर और मसरूर वह यह भी समझा कि दुनिया का सबसे बलिष्ट, सबसे स्वभिमानी, सबसे प्रभावसाली और मस्त कोई प्राणी है तो वह साण है जिसका डखराना एक विजय घोस है और जिसके लिए अच्छी अच्छी रास्ता छोड़ देते हैं उसने तय किया की वह बड़ा होकर सांड« लेकिन समय ने उससे यह भी समझा दिया की घर उसका बड़ा नहीं है, जितना वह समझता था न उतना संपन्द, और लोग तो कतेई उतने बड़े नहीं हैं कि मा सिर्फ मम्ता में तूध दात्री नहीं है वह फुसफुसाती भी है, पूश भी फटकारती है और पास जाओ तो सिंग्रे भी गुमाती है एकदम जिनावरों की तरह कि नैंसी एक लंबी काली टांगों और शिकुडे मुहासितार चेहरे तथा खड़े बालों पीले दातों वाला कमजोर सा मिनक बद्दा जा रहा है जिसे आदमी हर दम गालिया बकता रहता है और बाई तो ठोक भी डालती है कि हरियाली दिन बदिन सिकुर्ती जा रही है और भूसे का सपिला उदास रंग धरती पर फैलता जा रहा है कि भूक और भोजन जीवन का सबसे बड़ा सत्य है और खूंटा एक तकलिव दे चीज़ का नाम है उसे मिनकों की भासा और उनकी स्वर संगात थोड़े थोड़े समझ में आने लगे थे और उसे लगता था कि घर की आवाजों में से किलकारिया दिन बा दिन घड़ती जा रही है और लाचारिया दिन बा दिन पढ़ती जा रही है बाहर प्रोल में लोग आते जाते रहते हैं और जगले जंज़त होते रहते हैं आदमी मुंडे से धुवा निकालता ही रहता है और भीतर घर में बाई देन भर जीकती रहती है और इस उस पर हाथ छोड़ती रहती है यहां तक आप समझ गए होंगे कि घर की हालत दिन वो दिन खराब होती जा रही है जितनी बुरी हालत प्रकिटिकी हो रही है वही हालत उस परिवार की भी हो रही है जिस घर में दूड़ा रहता था और बच्पन से जहा रहा था अब दूड़ा भी बड़ा हो गया फिर भी मा मा थी बाई बाई थी और घर घर था फिर ऐसा समय भी आया कि मा गूम हो गई बाई डुकरी बन गई और घर भी छिन गया लेकिन इस दुर्भागे का अध्याय सुरू होने में अभी थोड़ी देर थी जब वो पांसल का हुआ तो यह मान लिया गया कि अब वो जवान हो गया है गबरू तो वो था ही अपनी भूख और रहस्य में जीके असाओं के बाउजूद हर आता जाता यही कहता कि धूरा अब जवान हो गया है कुछ के स्वर में लालच होता कुछ में इरसया और कुछ में चीड़ कुछ तो मुलाने तक लगते चार हजार नहीं तीन हजार यह सही है उसने दो चार बार उट पटंग हरकते करने वाले खाम खाट डंड़ा मारने वाले और पोटे के लिए पुठों से चिपके रहने वालों को सिंग मारा था दस-पांच बार मोका देखकर खेतों में मूँ भी मारा था और कुछ डर्पोक और बेवकुफ केडियों के पिछे भी पड़ा था तो कहा जाता था कि अब वह जवान हो गया है अब इसे नाथो और जोगतो एक दिन उसके दांद गीने गए एक हाटिया को बुलाया गया उसे टांगडे बांद कर जमीन पर पटक दिया गया नाक में रसी डाल दी गए और और उसकी खसी कर दी गए वह छट पटा रहा था मूँ से छाग फेक रहा था लेकिन बेबस कर दिया गया था हाटिया के हाथ में ब्लेट थी सिर्फ ब्लेट उसने धूरा के अंड़कोसों की चमरी में चीरा लगाया अंड़कोस निकाल कर फेक दिया और चमरी को अंगुठे उंगले के बीच रख कर दबा दिया और बस तो मिनट में सारा काम हो गया दूड़ा को बिल्कुल नहीं पता चला कि उसे किस प्रकृति प्रदत अधिकार से किस सुख से किस संभावना से वंचित किया जा रहा है मानू कहा जा रहा हो कि न सोचो न सपना देखो क्योंकि उन्हें हम कभी पूरा नहीं होने देंगे एक उच्सो की तरह उसे एक जोड़िदार के साथ हाल में जोद दिया गया और पीच पर चावुग चितकने लगे उसने कभी अपनी पीच पर मक्ही तक नहीं बैठने दी थी वह दूम उठाकर भाग रहा था यह था सकती छूटने के लिए और उसकी पसंसा की जा रही थी जोड़िदार उसकी इस हरकत से खुश नहीं था लेकिन वह कर भी कह सकता था क्योंकि भागना तो उसे भी था दिरे दिरे बाद इसका भी अभ्यस्त हो गया और जोड़िदार का भी यहां तक कि उसे अपने गले में पड़ी घंटी और उसका टून टूनाना अच्छा लगने लगा पीट की समवेदन सिल्थिरकन बुझ गई पैर चलने और गर्दन जूदने की अभ्यस्त हो गई अब सामने जुआ आता तो जराशी ठिचकारी मिलते ही वह जुए के नीचे गर्दन को सेर देता एक देन उसे नहलाया गया उसके पीट पर रंगीन ठपे लगाए गए बदन पर रंगीन जूल डाली गई सिंगों को रंग कर उन पर रंगीन फुदने लटकाए गए पैरों में जालर बादी गई गले में कोडियों की माला पहनाई गई और गाड़ी में जोद कर कहें ले जाया गया यह एक नई दुनिया थी नया अनुभव था और नया मजा था गाड़े पर बना ठना नेंसी बैठा था जहां गए महां खुब बढ़िया हरी खास खाने को मिली खुब आराम करने को मिला जोड़ीदार के पास दीन भर चाया में बैठे बैठे जितना मन करे खात करते रहो और जुगाली करते रहो और बस और तीसरे दिने गोरी छक ठसकेदार लुगाई को नैंसी के साथ बैठा कर वे वापस आ गये कुछ दिनों तक तो जैसे रूठी बाहारे घर में वापस लोट आई बाई बुढ़ापे और बिमारी के बाउजु थी रखने और को फटने से पहले उसका दिन सुरू हो जाता बाई चुला जला कर रूटी पकाती नेनिया की लुगाई जानवरों के आगे भूसा पानी डालती चाज बिलोना करती जाड़ों बुहारों करती सुबस से पहले वे रवाना हो जाती दीन भर खेत में खटते बीच दो फेरी के छड़िक आराम के सिवा और सिंजारे पराते खापी कर पड़ रहते बेहत ब्यस्त और ठकाने वाले दिन थे फिर भी कोई गाल लेता था कोई हंस लेता था दुरभागे से या इस घर की आखिरी हंसी थी इसे फिर कभी नहीं हंसना था काल पड़ गया बुआय के बाद एक छीट पड़ी और बस अंकूल फोटे और बस थोड़ा चारा हुआ और बस बेरों का पानी नीचे उतर गया जहां बेरों पर मोटर लगी रहती थी वहां हर्याली थी और बस अब भूसे की मातरा कम होने लगी मार डगराती रात में कोई नहीं सुनता ज जगरे जंजट फिर चालू हो गय थे अब उसका कहीं कोई काम नहीं था उसे खिलाना घरवालों को अभारी पड़ रहा था नैंसी ने दूसरे के खेतों में काम करना सुरू कर दिया था जहां बेरों पर मोटरे लगी रहती थी जहां हर्याली थी जहां अकाल केंद्र में न जमीन टुकड़े हुए जा रही थी टुकड़े बुहरा की दाढ़ में सरकते जा रहे थे घर के टुकड़े हुए जा रहे थे जमीन के टुकड़े हुए जा रहे थे और टुकड़े बुहरा की दाढ़ में सरकते जा रहे थे एक दिन आदमी ने किसी बात पर नैंसी को ठो आखों से सारा घटना करम देख रहा था चुप चाप मा भी मानो जगड़े की जड़ में यही हूँ मानो अभी ये भी पिट सकते हैं उस रात नैंची ने उसे खुप लाड़ किया गर्दन से लिपटा पीट पर हाथ फेड़ा धूरा धूरा करता रहा दूसरे दिन उससे या अजनभी मकान में छोड़ गया है यूतने में उसे कोई परशानी नहीं थी खेत के भूर भूरे धगलों में या कच्ची नम जमीन में चलना उसे आता था पर यहां दसा कुछ और थी गाड़े पर खुब सारा भार था जोड़िदार नया था काला कलूटा और ठिंगना एक बार लगाम खिचता बार बार चाबुक मारता बिना वज़ा धूरा जोड़ लगा कर आगे बरता जोड़िदार की नानी मरने लगते जबकि उसे पूरे रास्ते एक भी चाबुक नहीं पड़ा जमीन पत्थर की तरह शक्त और काले थी बड़े बड़े चढ़ाव उतार औ और तीखे घूम एक चढ़ान पर हाफने वाले ने चिलाते गली आते हुए धूरा की पीठ में डंडा खूप दिया धूरा गुस्चे से विफर गया वह चोर से फुसकारा और उसने जूरिदार की कनपटी में सीम मार दिया गाड़ी हचक मचक हो गई इस उपलक्ष में अगर नहीं था यह खूटा वह खूटा नहीं था ना माथी ना बाई ना नेनिया ना उसकी लुगाई धूरा चुप चाप खड़ा हो गया उसके आगे कोई भूसा डाल गया उसने सूंकर उसे छोड़ दिया पानी दिया दो चार घूट पी लिया सीर उचा कि ये खड़ा उसके गर्दन पर कठा पड़ गया था तुख रहा था पर क्या किया जा सकता था सारूबुति के प्यार के दो बुल बुलने वाला भी वहां पर कोई नहीं धूड़ा इनका अखी लगता कौन है धूड़ा मर भी जाए तो इनको क्या फ़र्द पड़ेगा सब सो गया हो साइद नैनिया आजाए साइद बाई लेकिन कोई नहीं आया रात भर कोई नहीं आया उसकी आँखों से आसों के काली लकीरे निकलने लगी नथुने फुफकार छोड़ते रहें मन में धेरो गुसाई कर्था होता रहा सुबह जो सामने आएगा उसकी घर नहीं यहां के लिए तरस्ता रहा और गुसाईल हो गया मौका मिलते ही लोगों को वह अब सीन मारता जहां मर्जी आती अड़ जाता है एक बार एक छोड़े को उसने पने सीन पर उठा कर पीछे फेक दिया तब से उसकी पास कोई नहीं आता हाकने वाले की सेवा जो दोस्त नहीं है उसके पुट्टों का सारा मां सूप गया है चोट के निसान पक्के हो गया है अब वह निस्रड़ा और मार का अभ्यस्त हो गया है एक बार उसे डाम भी चेटाया जा चुका है जिसको काम की कदर नहीं उसके लिए क्यों खटो खामखा सताते रहने वाले के लिए कौन अपन हार गलाएगा इसका वास्ता या तो कभी अच्छे जिनावर से पड़ा ही नहीं होगा या यह उसका बील ही नहीं है कि कोई अच्छी तरह इसके साथ काम करे प्यार के दो बोल नहीं पेट भर खाना खुराक नहीं मार कभी रुकती नहीं धूरा गुस्चैल धूरा सिर्फ क अभी कभी सुचता अब पुराने घर की अधीक तर तो यहीं सुचता कि खूटा तुड़ा कर भाग जाए एकदम आजाद और मस्त हो जाए साण की तरह और एक दिन खूटा तुड़ा कर भाग भी गया रसी खूटे समयट पर काफी देर मस्ती मारने के बाद उसे धर की या आज़ी राक्चस के यहां छोड़ाया, दूसरे साल भी पाने नहीं बरसा, तिसरे साल भी पाने नहीं बरसा, और का ओंके आसमान में चीले चकर काटने लगे, भाए भाए जौफट सरपाट सुंसान हरियाली का कहीं छिटका तक नहीं था, आँखों में धूल और धोपकी, करकती फिलजडियां और गले में खुबे प्यास के भरूट काटे सिर्फ यही थे जमीन चले गई, बाई गुजर गई नैंसी नौकरी करने राम नगर से ला गया उसकी लुगाई पीहर चले गई घर में कौन धुआ छोड़ता सिर्फ आदमी मा एक कोने में भुख से रंभाती और धूरा दूसरे कोने में खुडों से सुखी जमीन खुडता, मित्री चाडता कोई ले ले, कोई हमारे जिनावर खरिद ले ऐसे ही ले ले, बिचारे मरेंगे तो नहीं, पर कौन लेगा मिनक भुखे तिर से फिर रहे हैं, जिनावर की हत्या कौन लेगा सारा घर सारे दिन सुना पड़ा रहता सुबह का गया आदमी सिंगारे पर लोडता और हाफता हुआ धुआ छोडता, या करवटे बदलता, दाता दाता करता रहता मा और धुड़ा उसे देखते रहते, चुपचाब और अहिल क्या बात है, क्या तकलीफ है, क्या हम तुम्हारी काम नहीं आ सकते चारू मेरे लोग बिमार पर रहे थे और मर रहे, जिनावर परते, खुन उगलते और खतम लोग ये बंजर और कडियर लोग परसात ना होने के आदी थे, सुखे के अभ्यस्त थे, वर्षा के लिए याचना करने वाला कोई गीत उनकी भासा में नहीं था ये पसुधान बलकी पसुबल के बूते पर पिढ़ियों से प्रकृति के आगे छाती खोले, खड़े थे, जमीन ऐसी थे कि दो बरसाते ठीक, टेमपर हो जाते तो खुब सारा अनाज हो जाता था जिसे वे बरस, दो बरस, तीन बरस कंजूरसी के साथ बरते रह सकते थे इसके अलावा ज़्यादा चीज के उन्हें दरकार भी नहीं थी, उसकी रीड़ का, उसकी हेकड़ी का रास था उसका पसुधन बैल, गाए, उंट, पकली, भेड़, लेकिन पसुधन को देने के लिए ही, ना पानी, ना मील, या सीधे पेट पर लाथ है बाबुजी, पेट के निचले हिस्से पर, और इस्वर, हाँ इस्वर, इस्वर कितना कुरूर है लोग टोले बनाकर गाओं छोड़ने लगे, अपनी जानवरों के साथ, छोटी मोटी टोलिया बनाकर, अपनी गिरिस्तियों को लेकर, इलाके में कसाईयों ने फिरना सुरू कर दिया था गाएकी की मच 20 रुपए, बैल की 30 रुपए, मरो जलात, कौन बिचे गाए इनके हाथों अपना लाड़ कोड से पाला जानवर लेकिन कोई तो बिस्ता होगा, वरना ये आते ही क्यों आदमी की हफनी में, उसकी अंतहिन करवटों में, उसकी दाता-दाता की गुहार में ऐसे ही न जाने कितने हाहाखार, चकराती, आंधी की तरह घुमेरे मा रहे थे एक दिन कहीं से आता लाकर आदमी ने तिक्कड बनाए, अपने हाथों से मा को खिलाए, गुड खिलाया सब करते हुए लगतार हाफता रहा, दर असल हुआ रो रहा था अंदर से रोली लाकर मा के माथे पटिका लगाया, उसके हाथ जोड़े और रसी खुलकर उसे पाहर निकाल दिया प्रोल का दरवाजा खूट दिया और वहीं जमीर पर धप से पैठ कर जोर जोर से विलाप करने लगा मा जोर जोर से रंभा रही थी, अनिष्ट की आसंका उठाकर उसे आतंक के फुतेले गहवरों में धकिल दिया गया था यक बयक एक केड़ी के रूप में वह इस घर में आई थी, अपनी मा के साथ चार बार वह ब्याई वह इस परिवार की सदस्य थी है, जिन्दा नहीं है क्या, कोई कहे तो और कैसे निर्मम्ता के साथ उसे इस घर से हकाल दिया गया उसकी करूना और कातर बाँ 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 ना जाने कब तक बंदर वाजे पर बिलगती रहे कौन सुनता, आदमी, आदमी पत्थर की तरह जड़ और निस्पन्द था और एक दिन एक तेली धूरा को खरेद ले गया, सिर्फ पचास रुपए में धूरा की आँखों पर पट्टी बान दे गई और उसे कुल हू में जोद दिया गया और चल भे, ऐसी रात दूरा की जिंदगी में कभी नहीं आई, जिसमें कहीं कोई शंग भी न दिखाए दे एक ही गंध, एक ही मारक, एक ही जुगा, रात, दिन, खाने को सुखा भूसा और थोड़ी सी खले पाउं के नीचे कीला पुआल, घाने के बाहर पाने की नांद, वहीं खाना, वहीं सोना, जो भी थोड़ा बहुत तेली सोने दे, पर तेली क्यों सोने दे, चला, फिर चला, फिर चला, और चक्कर आगए गीर पड़ा, मार पड़ी, फिर चला, फिर लड़खणाया, फिर मार पड़ी, फिर नहीं चला, नहीं चलेगा, मार ले, कितना मारना है लेकिन मार की भी हद होती है, भागा, पर कहां भागेगा, वहीं गोल, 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 आने दो, किसी को नजदिक आने दो, वह ऐसा सिंगणा मारेगा, और सिंग उसने मारा लेकिन मार तो जो पड़ी सु पड़ी, सितम यह हुआ कि उसके सिंग ही कटवा दिये गए, नरक बन गई जिन्दिकी, और वह बुझता गया, बुझता गया उसकी आँखों की रोसनी ही नहीं, आत्मा की रोसनी भी बुझने लगी सारा उत्सा, सारा विद्रो, सारा स्वाभि मान, बून्द बून्द निचुड गया कुछ भी खा लेना, कुछ भी सह लेना, कैसे भी मड़ लेना है कोई अर्मान नहीं, कोई सपना नहीं, कोई स्मृत्पी नहीं, अत्यचार ही होता अगर कोई उसकी आँख पर बंदी पट्टी खोल देता और उसे अब आजाद कर देता लेकिन उसके साथ यही नहीं किया गया चार साल अच्छी तरह रगेदने के पाद हड्डियों का सारा सत निचोड लेने के पाद भी ना काम बंद हुआ ना मार उसकी गर्दन पर जक्म हो गया जक्म पर दीन भर मख्यां बैटती जिने वह खड़ा खड़ा ना कूच से उड़ा पाता ना सिंग तो थे ही कहां उसके जक्म पर पीव पड़ गई वह गंधाने लगा और फैलने लगा और नासूर बन गया और उसकी दसा ऐसी हो गई कि वह सीर भी नहीं उठा पाता रात दीन मोटे मोटे गाढ़े आंसूरोता रहता और खड़ता रहता बिमारी कष्ट मार आतन के मिर्टिव सब उसके प साहरी ही नहीं भितरी पतिरोद भी नश्ट होता गया और वह एक जीता जाता लास बनता गया सारी घाणी जक्म मवाद की बदबू से भर गई बदबू तेल में भी उतरने लगी ग्राहक चिर्चिराने भटकने और कत्राने लगे लेकिन तेली जो दिवाली के दिन भी बैल को नहीं भखसता उसे रगेदता रहा रगेदता रहा एक दिन घुरा ऐसा गिरा कि फिर उठने पाया लाग कोशिसे की उठाने वालों ने आखिर उसके आँखों की पट्या खोलती गई पेट के नेचे डंडा फसा कर रसीयों से बांद कर खीच कर उसे खड़ा किया गया ख जहां तेरा भागिर तुझे ले जाए एक बीमार, बुढ़ा, मरियल जानवर, मक्हियों, कवों और कीडों से गिरा रो रहा है और खीशट रहा है या भूखा है और किसी ने उसके सामने खाश डाल दी हरी घास और उसमें इतनी भी सक्ति नहीं है कि उसे जबरों में ठूस ले या चबा ले प्यासा है और पानी है और पानी में मूह डाल लिया है पर उसे नीचे नहीं उतार पा रहा है ऐसे जीवन को मौत आ जाए इससे अच्छा और क्या हो सकता है लेकिन बदसूरत से बदसूरत जिंदे की खुबसुरत मौत से अच्छी होती है धीरे धीरे जीवियों को ढोते हुए ना जाने किस चेतना, किस अंतरप्रणना, किस आवेक के सहारे उसने अपने गाउं की डगर ढूंड ली जानवरों की जो बहुत से बाते मनुस से कभी नहीं समझ पायागा उसमें से यह भी एक थी चलता रहा, घिसटता रहा, निरुद्नुरुद तो एक रुखता, चलता जाना ही है, अब गाउं सामने था, पहले की तरह लह लहाता हुआ, हरा कच्च, सुग्गे की पांकरी की तरह, यह देखने के लिए उसकी आँखे कब से तरस रही थी, वह रुख गया और टक-टक देखता रहा, बस अब ठीक है, फिर चल पड़ा, की उतावलापन नहीं था, आँखों से आसू बह रह थे, काली लकीरे आसू की, गर्दन नीचे चुकी हुई थी, भारी और सब प्रसन धीरे-धीरे सरक रहा था, भारी पैर धीरे-धीरे सरक रहे थे, गाउं पर सुबह की चंदेरी धूप फैली हुई थी, ठंडी हवा चल रही थी, फसले लहलहा रही थी, केडे-केडियों का सफेद, उदता फांदता जूंट, चरने जा रहा था, पिछे-पिछे टर टिरिक करते, रवारियों के दो-तीन बच्चे, कोई मुर्गंज भी बजा रहा था, पता नहीं, सायत नहीं बजा रहा होगा, सिर्फ भ्रम हु पन के चारागा से कितना पास था, लेकिन कितना दूर, गाउं से बाहर एक आजाद जमीन पर जैसा पुद्रत में उसे बनाया होगा, पहुंचा और मीर पढ़ा, वह गिरा और मर गया, आखें खुली रह गई, टक-टक आसमान को देखती, अब कवे आएंगे और काली पनिल खाले आँखों में चोंचे घुशेड कर मांस की नरम नरम लीरियांग खीचेंगे, फिर गिद आएंगे, डराने और मनहूस, और उनके लिए आँखों की नरम ने से छोड़कर कवे खुड़ों के नीचे से नरम मांस को नोचना सुरू करेंगे, चारों तरफ दुर्गंत जाएंगे, जिससे आकरसित होकर फिर कुटे आएंगे और अपने पैने दातों से उसका पेट चीत कर आते चबाएंगे, फिर गिद्धों का एक पूरा जुन्ध होगा और वे इतना खा चुके होंगे कि उनसे उड़ा भी नहीं जाएगा, और वे फिर फिर खाएंगे, चम का होगा, फिर धीरे धीरे सिर्फ सफेद पंजर रह जाएगा, और इससे पहले कि वह भुर भुरा कर मिट्टी में मिल जाए, कोई उसे किसी के हाथ बेज देगा, और राम नगर की कच्ची बस्ती के बाहर एक धेर पर एक लास मिली है, हालां कि जीते जी उसे किसी ने आद अलमी के लास है, मरने वाले की उम्र कोई ज्यादा नहीं, पर फोड़े फुन्सरियों और खुब मवाज से, खुब मवाज ने चेहरे को एकदम विक्रित कर दिया है, सुनते हैं कोई मजदूर था, कई बरस पहले चर्थी जवाने में गाउं से आया था, और रिक्सा चलान लगा था, फिर ताला चाबी के कारखाने में लग गया, उन दिनों सहर में एक अभियान चल रहा था, जिसके तहद ने संतान होने के बावजूद उसकी निजबंदी कर दी गई, फेक्टरी के सेट ने धीरे-धीरे करके उसके सर पर काफी करजा चड़ा दिया, उसे एक तर हार गोड कमजोर हो गया, एक दिन उसने चोरी करने से इंकार कर दिया, उस दिन उसे चोरी के इलजाम में पकड़वा दिया गया, थाना कचहरी, जिल का चकर एक बार चला तो चला, नाम मुझरिमों में आ गया, वह करे या ना करे, अब जब कहीं, जहा कहीं चोरी हो, उसे पकड़ लिया जाता, हार कर सचमुच चोरिया करने लगा, और बार बार अंदर बाहर होता रहा, बार बार की इस आवाजाही ने उसे एक विचित्र बिमारी लगा दी, उसके सारे सरीर पर भोड़े और फूंसी हो गये, और उनमें मवाद पड़ गया, उसने धिरे-धिरे स सराब पीना सुरू कर दिया और अब वह एक पका सराबी बन चुका था, हर जगह से दुत्कारा जाता, कुत्ते की तरह, दुरदुराया जाता, सरक पर पड़े रद्धी कागजों से अपने जखमों की पीप पोचता, रहता और मोका मिलते ही वह चोरी करता, सराब पीता, ज उसका नाम धूडा था लेकिन लेख़ कारे हैं कि उसका नाम धूडा नहीं था, उसका नाम नैन्सिंग था, और सच बात तो यह भी है कि वह मरा नहीं, अभी तक चिन्दा है, यानि इसी तरह के अत्याचार साते समाज में जो हालत पसून की है, उससे कम बुरी हालत इंसान कि नहीं है वो भी उसी तरह दोहे जाते हैं और उनको इस्तमाल किया जाता है उनकी आखरी सिमा तक और अंत उनका इसी तरह होता है प्रीव मवाद से भरी हुई उनकी मिर्थी होती है तो यह थी कहानी स्वेंप्रकास की नैंसी का धोड़ा मैं आपसे मिलते हूं फिर अगले वीडियो में मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर दे और अपने दोस्तों के साथ मेरे इस वीडियो को जरूर सेर करें पूरा वीडियो देखने के लिए आपका तह दिल से धन्यवाद